हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है saralbhasha चैनल पर। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जब हम बात करते हैं हमारे देश में किसी ऐसे भाग की जहाँ के लोग बहुत ही aware हैं, एजुकेटेड हैं, तो एक ही भाग हमारे माइंड में आता है, वो है साउथ इंडिया। चाहे आप बात करें केरला की या फिर तमिलनाडु की, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना या कर्नाटका की, कहीं भी आप चले जाएं वहाँ पर बच्चा बच्चा जो है बहुत ही aware है। केरला में तो अभी आप देखें जो रिसेंट सेंसस ये बताता है कि केरला में हंड्रेड परसेंट लिटरेसी आ चुकी है। मतलब वहाँ के सौ टका लोग जो है वो पढ़ना और लिखना जानते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि कितना लेवल ऑफ अवेयरनेस होगा वहाँ पर। फ्रेंड्स, इसी को प्रूव करने का मेरा एक प्रयास है, छोटा सा प्रयास है, और इसमें मैं दो बातें आपको बताना चाहता हूँ। आज दो एग्जाम्पल्स हैं, दो छोटी बच्चियों की कहानी है और उन्होंने क्या किया था। केरला से है। पहली जो बच्ची है वो तेलंगाना की है और दूसरी बच्ची जो है केरला की है। तो वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, आप मेरे साथ पूरे वीडियो में बने रहिएगा फ्रेंड्स। पहली बात हम करते हैं वो छोटी बच्ची जो एट्थ स्टैंडर्ड की स्टूडेंट है और उसका नाम है पी वैष्णवी। एक्चुअली जब सेकेंड वेव आया था उस समय पी वैष्णवी के पिता का दुर्भाग्यवश देहांत हो गया था। तो एक लेटर पी वैष्णवी ने the chief justice of India Shri N V Ramana को लिखा है, the chief justice को लिखा है। और इस लेटर में उस लड़की ने ये लिखा उनको कि जहाँ वो रहती है पहले एक स्टेट ट्रांसपोर्ट की बस थी जो उसे उसके घर से, जो उसका विलेज है वहाँ से एक जगह ले जाती थी सिटी में जहाँ पर उसका स्कूल था। लेकिन कोरोना के कारण वो जो है बस सर्विस बंद कर दी गई थी। तो उसने जो चीफ जस्टिस हैं श्री एन वी रमना उनसे रिक्वेस्ट किया है लेटर लिखकर कि आप प्लीज़ उस बस सर्विस को फिर से बहाल करवा दीजिए, क्योंकि उसे बहुत ही प्रॉब्लम हो रही थी। उन उसकी मदर ने ट्राई किया था उसे स्कूल में भेजने की और ऑटो के थ्रू, लेकिन वो कह रही है कि उनकी फैमिली की फाइनेंशियल कंडीशन पिता के देहांत के बाद ऐसी ऐसा नहीं है कि वो ऑटो एवरीडे अफोर्ड कर सके। इसलिए उसने, उस छोटी सी लड़की ने जिसका नाम पी वी वैश पी वैष्णवी था, उसने रिक्वेस्ट किया श्री एन वी रमना को कि वह उस बस सर्विस को बहाल करवा दें। और चीफ जस्टिस साहब ने उसे बहुत सीरियसली लिया उस लेटर को। उन्होंने जो एमडी है स्टेट ट्रांसपोर्ट तेलंगाना, उनको ईमेल लिखा, लेटर भी लिखा और एक हफ्ते के अंदर वो बस सर्विस बहाल हो गई, वापस चालू हो गई। और आज पी वैष्णवी जो है वो स्कूल जाती है रोज़ और उसकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। तो आप देख सकते हैं कि एट्थ स्टैंडर्ड की स्टूडेंट कितनी अवेयर है तेलंगाना की। उसे पता है कि चीफ जस्टिस कौन है और उसे लेटर लिखा भी जा सकता है और उसकी प्रॉब्लम उसने किस तरीके से सॉल्व की। यही नहीं, अब मैं बात करता हूँ एक और एग्जाम्पल की। अब हम चलते हैं केरला। केरला में क्या है कि अभी कुछ दिन पहले एक बहुत ही छोटी लड़की जो कि फिफ्थ स्टैंडर्ड की स्टूडेंट थी, लेड्रीना जोसेफ, फिफ्थ स्टैंडर्ड की स्टूडेंट, उसने भी लेटर लिखा था चीफ जस्टिस साहब को, श्री एन वी रमना को। और इस लेटर में उसने ये लिखा, उसने thanks कहा है चीफ जस्टिस साहब को। उसने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो भी स्टेप्स लिए हैं कोरोना को ख़त्म करने के लिए वो बहुत ही अच्छे हैं और इस कारण से कोरोना कंट्रोल में भी आ रहा है। तो उसने सुप्रीम कोर्ट की बहुत तारीफ़ करी और चीफ जस्टिस साहब ने जो स्टेप्स लिए थे, स्ट्रिक्ट स्टेप्स लिए थे, उसकी भर भर के प्रशंसा करके एक लेटर लिखा। और श्री एन वी रमना जो है वो बहुत ही प्रसन्न हुए उस लेटर को प्राप्त करके। उन्होंने पर्सनली उस लड़की को जवाब दिया है और उस लड़की ने लेटर के साथ में एक कार्टून, एक चित्र भी बनाया था अपने हाथों से। उसमें ऐसा दिखाया गया है कि जो चीफ जस्टिस साहब हैं श्री एन वी रमना, वो उनका एक कार्टून है और कोरोना है, ऐसा कि वो कोरोना को मार रहे हैं। तो आप समझ सकते हैं कि फिफ्थ स्टैंडर्ड के और एट्थ स्टैंडर्ड के बच्चे कितने अवेयर हैं साउथ इंडिया में। तो यही बात है कि अगर आप भी, मैं आपसे एक, आपको एक टास्क देना चाहता हूँ आज। आपका, आपके बच्चे आपके घर पर हैं अगर, तो आप उनसे बस एक सवाल पूछिए इतना कि क्या वो जानते हैं कि भारत के चीफ जस्टिस का क्या नाम है। इतना पूछ के देखिए, आपको हकीकत मालूम पड़ जाएगी। आपको मालूम पड़ जाएगा कि आपका बच्चा कितने पानी में है, उसका अवेयरनेस लेवल कितना है। तो ये एज पेरेंट्स आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि बच्चों में जागरूकता पैदा करें, उनमें क्यूरोसिटी लेके आए, वो कुछ पी वैष्णवी या लेड्रीना जोसेफ जैसी कुछ थॉट रख सके, राइट। तो कैसा लगा मेरा वीडियो फ्रेंड्स? अगर अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलता हूँ किसी और दिन किसी और विचार के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर फ्रेंड्स।